हेलो गाइस यह है एक जादोई शैंपू अगर आप इस शैंपू को अपने बालों में लगा लेंगे तो आपके बालों के हेर ग्रोथ तेजी से ऐसे बढ़ेगी कि वो कभी रुकने का नाम ही नहीं ले पाएगी मैंने इसमें की हैं कुछ ऐसी चीजे एड जिससे आप अपने बालों को बढ़ना सकते हैं चारगुना तेजी से घना तो जानने के लिए मेरे इस वीडियो को एंड तक ध्यान से जरूर देखिएगा हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टू माई चैनल फ्रेंड्स इजी सिंपल ऐसा कारगर नुस्खा जिसमें आपको बिल्कुल भी मेहनत करने की जूर्ट नहीं पड़ेगी और बिना मेहनत के ही आप अपने बालों की चारगुना तेजी से ग्रोथ को बढ़ा सकते हैं तो अगर आप भी जाना चाते हैं कि आखिर आपको ऐसा करना क्या है कि बिना मेहनत के आपके बाल चारगुना तेजी से बढ़ें तो इस नुस्खे का शरूर अपलाई कीजिए बनाए और अपने बालों में यूज कीजिए यानि कि अपने बालों को मात्र वोश करना है फ्रेंड्स म मैं यहाँ पर ले रही हूँ फ्रेंड्स संसिल्क का शेंपू आप जो भी शेंपू यूज करते हैं वो शेंपू ले सकते हैं मात्र एक ही पाउच आपको लेना है और अगर आप गल से बाल घने है तो आप दो पाउच भी ले सकती हैं मात्र आपको करना क्या है इस अब आपको इसमें एड कर देना होगा एक चम्मच निमुखा रस और इसे कीजिए अच्छे से मिक्स देखी गई बहुत ही असानी से ये मिक्स हो चुका है तो आपने देखा ना कि इस रेमेडी को बनाना कितना असान है फिंट्स दही के गुडनेस के बारे में तो आप जान दे ही है दही के युश से हमारे बाल एकदम से मजबूत होते हैं जडों से मजबूत होते हैं ओल की कमी दूर होती है यानि कि हमारी जब जड़े बेजान हो जाती है रूखी हो जाती है वहाँ पर फ्रेंट्स पोशन की कमी हो जाती है तो कर्ड हमारे बालों में एक बहुत ही अच्छे पोशन का कार्या करती है यानि कि हमारे बालों की ज़मी सौफटनेस चीन गई है जिससे हमारे बाल जड़ स निकलते हैं तो फ्रेंट्स लैमन का रस भी हमारे बालों की जड़ों में जाकर बालों की जड़ों को पोशन देता है उनकी जड़ों को क्लीन करता है यानि की बालों की जड़ों में जब धूल पल्लूशन जम जाता है तो भी हमारे बाल तेजी से निकलने लग जाती है तो ल बालो में लगाएं अपने बालो को बना लेजिए हमेशा के लिए लम्बा-काला-घना और इतना ही नहीं इसके यूस से आपके बाल होंगे तेजी से चार गुना घने तो गाइस अगर आप भी चाहते हैं बालो की लंबाई को तेजी बढ़ाना तो इसका जरूरूर अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी जल्दी से सबस्क्राइब कर लीजेगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाइ बाइ दोस्तों